Hello students, welcome to Unacademy Studios Let's Crack Foundation and NTSE. Guys, we are live with this session. तो मैं जो है लिंक आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ एंड आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूँ कि ये जो session है, जैसा कि मैंने बताया था कि अब हम स्टार्ट किया करेंगे इस टाइम पे, ठीक है। तो session लाइव आ चुका है बच्चों। जस्ट मैं आप लोगों के साथ लिंक जो है वो सर्कुलेट कर रहा हूं, ठीक है। हाय जय बेटा, हाय जय, ठीक है। और भी बच्चे जो हैं उनको जुड़ जाने देते हैं बिकॉज ये जो है क्लास का टाइम अब हमने आप लोग के लिए रिवाइज किया है। सो, बहुत सारे छोटे-छोटे जो चीजें हैं, चेंजेस हैं, मैं आपको बस समझा देता हूं। अक्टूबर मंथ स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। एंड जैसे कि आप बच्चों ने कहा था, तो ये रहा, ये रहा यार, आप लोगों के कहने पे, आप लोगों के डिमांड पे ये चीज ये रही, ठीक है। हाय श्रीनिवास, हाय शुभम, ठीक है। मैंने देखा शुभम जो है बड़ा दुखी हो रहा था कल कि सर NTSE का exam की डेट आ गई। देखिए अब NTSE की exam की डेट अब रिलीज हो चुकी है, सो वो चीज तो अपने हाथ में नहीं है, ठीक है। हमारे हाथ में जो है कड़ी मेहनत करना, तो वो मेहनत हम करेंगे, ठीक है, उससे पीछे नहीं हटना है, ठीक है। NTSE स्ट्रेटेजी कब लाओगे, ठीक है, आज लेके आऊंगा पक्का, आज जो है NTSE स्ट्रेटेजी लेके आऊंगा। थोड़ा लेट नाइट वो session रखूंगा या फिर जो है कल लेके आऊंगा, एक दो दिन के अंदर तुम्हें पूरी स्ट्रेटेजी जो है किस तरह से सारे सब्जेक्ट्स कवर करने हैं बता दूंगा, ठीक है भाई। देखो आज तो भयंकर जो है पूरी सारी की सारी क्लासेस हैं, तो थोड़ा तसल्ली रखना, टाइम रखना, I do that. Sir पांच मिनट के बाद नेक्स्ट लेक्चर है स्कूल का। अरे यार जय ऐसे क्या कर रहा है, ठीक है चलो लेट्स स्टार्ट। जल्दी क्यों, जल्दी करने का एक रीजन है यार। देखो क्या होता था, इन दोनों क्लास के बीच में गैप मिल ही नहीं पाता था यार। फिर क्या होता था, या तो ये क्लास डिले होती थी या ये क्लास जल्दी बंद करनी पड़ती थी, कुछ ना कुछ गड़बड़ होता था, ठीक है। तो मैंने बोला कि यार थोड़ा प्रॉपर जो है गैपिंग यहाँ पे कर दी जाए, ये 10:45 से 11:45 बड़ी शांति से रन की जाए, ठीक है। कभी 11:45 की 11:50 भी हो जाए, 55 भी हो जाए, तो टेंशन नहीं है। फिर मैं आराम से सवा बारह पे जो है NTSE का जो कोर्स है सोर्सेज ऑफ एनर्जी चालू करूंगा। ये सवा बारह बजे बच्चों क्लास एज इट इज चलती रहेगी। अभी तो देखो ये दो स्लॉट तो एज इट इज चलेंगे आपके। एंड इसके अलावा ये IOQJS सब्जेक्टिव जो ये क्लासेस चल रही थी आपकी, ये सिंस ये मंथ की स्टार्टिंग है, हम और नई नई चीजें आप लोग के लिए स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं, तो ये नेक्स्ट वीक से जो है अपन वापस से कंटिन्यू करेंगे, रिज्यूम करेंगे, नेक्स्ट वीक से रिज्यूम करेंगे। सिमिलरली आज जो है, आज ये वाली क्लास भी जो है आपकी नहीं है, ऑफ है, but we will we will resume as soon as possible. अगले एक दो दिन में आपके लिए रिज्यूम कर दी जाएगी। गाइस आज शाम से पांच बजे से Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पे पायनियर 4.0 लॉन्च हो रहा है। इसके अंदर मैं आपको हीट पढ़ा रहा हूं, सीओएम पढ़ा रहा हूं, आरबीडी पढ़ा रहा हूं। अब देखो यार, अब ऐसा मोमेंट आ गया, ऐसा मौका आ गया है, आप स्पेसिफिक गोल के टुवर्ड्स अपनी प्रिपरेशन करें।
अगर आपका गोल Foundation एंड NTSE में अगर NTSE करना है तो आप NTSE स्पेसिफिक तैयारी करो बाप। अगर आपका जो गोल है वो है IJSO का exam देना, IOQJS, तो प्लीज उसके स्पेसिफिक पढ़ाई करो। अब वो टाइम खत्म हो गया जब, ठीक है कर लेते हैं, ये भी कर लेते हैं, नॉलेज के लिए कर लेते हैं, इंटरेस्ट के लिए कर लेते हैं, नहीं यार, goal oriented preparation is very very important. इसके बारे में मैंने सब चीज आपको बता दी। ये चीज आपके लिए नई है, ये कल से सेकेंड ऑफ अक्टूबर से गांधी जी को याद करते हुए उनके उपलक्ष्य में जो है हम ये कोर्स जो है आप लोग के लिए चालू कर देंगे, ठीक है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूं कि व्हाट इज द प्लानिंग। इस चीज की प्लानिंग समझना बहुत जरूरी है। बच्चों ने बोला था सर इसकी पूरी प्लानिंग हमें बताना, तो देखो यार इसकी प्लानिंग अभी तुम्हें बताऊंगा, उससे पहले आगे बढ़ते हैं। देखो ध्यान से देख लेना एक बार, ठीक है। ये जो फीस स्ट्रक्चर है आपको पता है कि इक्कीस हजार दो साल का एंड सत्रह हजार पांच सौ एक साल का। जैसे ही आप मेरा referral code R A live यहाँ पे डालेंगे, टेन परसेंट फी आपकी यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगी। रिड्यूस फी में जो है आप अपनी preparation Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं। नो कॉस्ट ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल होते हैं, ठीक है। तो ये फी जो है पंद्रह हजार सात सौ पचास हो जाएगी। ये भी आप अमाउंट पार्ट बाय पार्ट में दे सकते हैं, ठीक है। तो अब यार देखो अर्ली स्टार्ट लेने का भी मौका आ चुका है तुम लोग के लिए। आईआईटी जेई का जो भी Subscription ले रहा है टेंथ वाला बच्चा, ठीक है, वो मेरा referral code R A live का जरूर इस्तेमाल करे। ऐसा करके आपका टेन परसेंट फी यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा बच्चों, ठीक है। एंड आपके लिए यूट्यूब पे भी बिल्कुल डेप्थ में पूरे लेक्चर्स हमने बना रखे। ये रही प्लानिंग यार। तो जैसा कि आप लोगों ने बोला था सर एक प्लान बनाना NTSE का, कैसे करेंगे, क्या करेंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, तो देख लो यार तुम लोग के सामने प्लानिंग है कंप्लीट। सर फिर से गाना गाओ, <laughs> अरे ऐसे हमेशा थोड़ी गाते हैं। NTSE 2020 का स्टेज टू का भी कुछ बताओ बेटा यार, अयान उन्होंने अपडेट ही नहीं दिया, ठीक है। So it is, it is all up to NTSE। जैसे ही वो बताएगी कि यार NTSE स्टेज टू की डेट्स ये है, हम जल्दी से जल्दी आप लोग के सामने लेके आ जाएंगे। जिन बच्चों ने पिछले साल NTSE स्टेज वन दिया था उनका NTSE स्टेज टू का कोई अपडेट नहीं आया बच्चों, नो अपडेट। NTSE कोर्स को, क्रैश कोर्स सारे सब्जेक्ट्स कवर करेगा क्या, इसी के, इसी के ऊपर हमने एक मीटिंग रखी है आज, ठीक है। तो तुम लोग के लिए जल्दी ही अगले एक दो दिन में ऐसा हो सकता है कि बाकी सब्जेक्ट्स जो हैं उसके भी क्रैश कोर्स सामने आ जाएंगे, ठीक है। सो हमने जाके सारे Educators जो है हमने सोचा यार एक मीटिंग रखी जाए, डिस्कस किया जाए, थोड़ी सी चर्चा की जाए कि कैसे बच्चों को और सपोर्ट कर सकते हैं। तो यस, बाकी सब्जेक्ट्स का भी आएगा, बट उसका इंडिविजुअल एडुकेटर वही आपको अनाउंस करेगा, वही आपको बताएगा। उनके बिहाफ में मुझे ये नहीं बताना मतलब सही नहीं है कि यार इतने तारीख को वो चालू करेंगे, इतने तारीख को वो, ठीक है, क्योंकि वो अपनी एक प्लानिंग बनाएंगे इस तरह से एंड आपको क्लियर कट बताएंगे, ठीक है। ये देखो यार, इसका ट्रैकर तब बनेगा ना जब इसका कोर्स होगा, ठीक है। अब इसका कोर्स कल से चालू होगा। तो ये जो है number of lectures and topic मैंने सारे डाल दिए हैं। NTSE स्पेसिफिक जो है ये क्लासेस आप लोग के लिए चालू कर रहा हूं मैं। स्टार्ट डेट है इसका second of October and completion date, end date है छब्बीस नवंबर। तो छब्बीस नवंबर, सेकंड अक्टूबर से लेके छब्बीस नवंबर के बीच में मैं आपको रेगुलर क्लासेस लूंगा। स्लॉट कौन सा है, सेवन फोर्टी फाइव टू नाइन पी एम, एक घंटे पंद्रह मिनट की क्लास हुआ करेगी। एंड इस क्लास के अंदर ट्रस्ट मी गाइस हम बहुत सारे सवाल प्रैक्टिस करेंगे। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के अलावा जो है मैं आपको सारी थ्योरी जो है कवर कराऊंगा, बहुत सारे इलस्ट्रेशंस कराऊंगा, आप लोग को होमवर्क भी दिया करूंगा। तो विद होमवर्क ये sessions हमारे चलने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपको कल रात को कमिट किया था। आप नंबर ऑफ लेक्चर्स देख सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी पांच लेक्चर का रहेगा, मैग्नेटिज्म पांच, ऑप्टिक्स सात, ऑप्टिक्स एक बड़ा चैप्टर है, अच्छा चैप्टर है, लंबा, मोशन चार, सर्कुलर मोशन दो, एनएलएम पांच, वर्क पावर एनर्जी चार, ग्रेविटेशन पांच, फ्लूइड चार, साउंड चार, सोर्स ऑफ एनर्जी दो, मिसलेनियस एक टॉपिक रखा है। टोटल 48 लेक्चर्स में सब कुछ करा रहा हूं यार तुम्हें। एसओई बेटा, sources, source of energy, sources of energy, ठीक है। लगता है ऐसा ही कि क्या करेंगे इसे पढ़ के, बट जब सीधा सीधा इसमें से क्वेश्चन आते हैं तो गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा। तो प्लीज सर सब्जेक्ट कवर करना, प्लीज सारे सब्जेक्ट कवर करना। देखो बच्चों, देखो क्या है ना, मैं आपको बहुत क्लियर कट बताता हूँ। आज सुबह ही हमारी बाकी जितने भी Educators हैं, हमारी एक छोटी सी डिस्कशन चिट चैट हुई है कि यार नहीं यार अपन को सब कोर्सेज के लिए करना चाहिए। बाकी सब लोगों ने बोला हाँ करना चाहिए, सही बात है। फिर मैं जो है उन लोगों से बात किया कि भाई ऐसा प्लानिंग है, ऐसा है, ठीक है। तो उन सब लोगों से थोड़ी बहुत बातें हुई है। रात को हमने डिसाइड किया कि यार सब एक कॉमन मीटिंग करेंगे कि डिस्कशन करेंगे ऑनलाइन जुड़ के, जूम कॉल वगैरह या किसी भी किसी थ्रू गूगल मीट की तरह एक डिस्कशन करेंगे कि कैसा करना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो वो लोग भी कुछ ना कुछ आप लोग के लिए करेंगे, थोड़ा तसल्ली रखो यार, सब आपके सपोर्ट के लिए ही तो है, ठीक है। आईपीएचओ प्रिपरेशन करवा दो प्लीज। नहीं बेटा श्रेयांश, आईपीएचओ जो है मैं बहुत देखो सच, सच्ची बात बता रहा हूं, फिर ऐसा नहीं है झूठ बोल दूं मैं ना, आईपीएचओ मैं नहीं करवा रहा हूं। इसके लिए आप जेई डेली लाइव बिल्कुल फॉलो करते रहे, JEE daily live. Sir UP का कवर होगा, हर स्टेट का कवर होगा, all the states will be covered in this, सारे स्टेट आप लोग के लिए कवर करूंगा। मेरे को भी लिंक भेज देना, अरे सबका मिल जाएगा, टेंशन नहीं मतलब। Sir my main target is IIT. Nischal देख, मेन टारगेट सबका आईआईटी या नीट ही होता है मोस्टली, जो भी बच्चे आजकल यूट्यूब पे हमारे चैनल्स पे आ रहे हैं। बट अंडरस्टैंड दिस थिंग कि आपको करंट गोल जो है, आपका प्रेजेंट गोल जो है, उसके लिए टारगेट करना बहुत जरूरी होता है। बिकॉज क्या होता है ना, जैसे इमेजिन करो अगर मैं बोलूं आज की तारीख में बहुत फोड़ू बच्चा हूं मैं, ठीक है, तो उसको प्रूव करने के लिए क्या, उसको कैसे कैसे प्रूव करूंगा, कोई कॉम्पिटिटिव exam के अंदर उस चीज को रिफ्लेक्ट करवा के। दैट इज वाई हम कहते हैं कि करंट गोल बनाओ, है ना। चले स्टार्ट करें सर, आज क्वेश्चंस होंगे क्या? नहीं जाए बेटा, आज तो जो है थ्योरेटिकल लेक्चर है बड़ा, ठीक है, स्टार्ट करें। अच्छा उद्भव कह रहा है ह्यूमैनिटीज लेगा, PRO time clashing, yes but Alok अगर तुम्हारा गोल PRMO है एंड NTSE है तो अब इसके अंदर जो है थोड़ा सा तो प्रॉब्लम आने वाला है। जनरली जो है ये PRMO वाले जो IOQM वाले बच्चे हैं वो IOQJS कर रहे हैं, NTSE वाले बच्चे थोड़े से अलग है। कुछ बच्चे जो हैं टेंथ में तीनों चीजें एक साथ देने वाले, उनके लिए ये क्लैश हो रहा है, बिल्कुल मैंने समझा, ठीक है। तो तुम इस तरह से करो कि यार जैसे ही एट ओ क्लॉक पे वहां फ्री हो तो उसके बाद तुरंत आके जुड़ जाओ, ठीक है, कोई लॉस नहीं होगा तुम्हें इतना। My bio and SST is very weak. Bio and SST के लिए भी उन लोगों ने बोला है कि कुछ ना कुछ, दोनों मैम जो है उन्होंने बोला है कुछ ना कुछ किया जाएगा आप लोग के लिए, ठीक है, टेंशन मत लो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का session. मैंने तुम्हें पूरी प्लानिंग बता दी है, इस प्लानिंग के साथ मेरा जो है NTSE क्रैश कोर्स, NTSE crash course कल से गाइस स्टार्ट हो जाएगा, तो रेडी रहना। कल जो है इलेक्ट्रिसिटी का पहला लेक्चर है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का पहला लेक्चर है and this will be a very important series, ठीक है। SST, biology, mental ability, mathematics, chemistry, सब लोगों ने बोला है कि कुछ ना कुछ आप लोगों की मदद करने की कोशिश की जाएगी। बाकी उनकी प्लानिंग कैसी है वो आपको खुद से डिस्क्लोज करेंगे, मैं उनकी प्लानिंग नहीं बता पाऊंगा ना बच्चों, वो करेंगे आप लोग के सामने। श्री गणेश करते हैं आज के लेक्चर का। ये हमारा ग्यारहवां लेक्चर है जो कल लैग, भारी लैग एंड मेरी तरफ से डिस्कनेक्ट होने की वजह से रह गया था, ठीक है, तो ये डिस्कनेक्ट हो गया था गाइस, तो इसके लिए माफी। अब जो है आज का session स्टार्ट करते हैं। ये चीज जो है हमें आज पढ़नी है, Audible, Ultrasonic and Infrasonic. बड़ी आसान चीजें हैं and it's a theoretical lecture जो आप लोग के लिए समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। Let's start. अब देखो तुम्हें देख के ही पता चल रहा होगा सर Audible का मतलब क्या है, ठीक है। ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, ये जो फ्रीक्वेंसी होती है, इस फ्रीक्वेंसी की साउंड को, इस फ्रीक्वेंसी की जो साउंड होती है इसे क्या कहा जाता है? Audible range of sound. Ultrasonic का मतलब क्या है एंड Infrasonic का मतलब क्या है? Infrasonic का मतलब है बच्चों less than twenty hertz and this is ultrasonic is greater than, greater than twenty kilo hertz. Kilo hertz का मतलब ऑब्वियसली बात है ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज की मैं बात कर रहा हूं। बड़ी बेसिक अंडरस्टैंडिंग से आप ये चीज समझ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की चीजें देखते हैं। अब देखो Audible, Ultrasonic and Infrasonic waves, इन, इन सब के बीच का बच्चों डिफरेंस समझने की कोशिश करना, जो मैं यहां पर आपको बता रहा हूं, ठीक है। सो Audible वेव क्या है, ठीक है, आप देख रहे हैं यहां पर इस पर्सन को देख रहे हैं, यहां पर ये क्या कर रहा है। So human ear is sensitive to sound waves of frequency between twenty hertz to twenty kilo hertz. तो क्या होता है ना यार, देखो कुछ एनिमल्स जो हैं वो नीचे की साउंड भी सुन सकते हैं, कुछ एनिमल्स ऊपर की साउंड भी सुन सकते हैं। It depends on the sensitivity of ears. But human beings जो हैं उनके लिए एक, एक नंबर यहां पर जो है जनरल नंबर ऐसा हो सकता है, कोई बोले कि सर मैं ट्वेंटी किलो हर्ट्ज तक सुन पाऊंगा क्या? नहीं बेटा, जरूरी नहीं है। ऐसा हो सकता है कि नाइनटीन थाउजेंड किलो हर्ट्ज पे, नाइनटीन थाउजेंड हर्ट्ज पे आपकी सुनने की कैपेसिटी खत्म हो जाए, एटीन थाउजेंड पे हो जाए, सेवनटीन थाउजेंड पे हो जाए। सो ये सबके लिए अलग-अलग वेरी करता है ह्यूमन टू ह्यूमन, बट एक एवरेज नंबर लिया गया है। छोटे बच्चे ज्यादा, ज्यादा, ज्यादा नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी जो है सुन सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें अभी करेंगे, समझाएंगे आपको। This range is known as audible range and these waves are known as audible waves. ये Audible साउंड वेव्स की जो है बच्चों रेंज आपको यहां पे बता दी गई है। Waves produced by vibrating sitar, guitar, organ pipes, flutes, shehnai etcetera. तो ये सारी क्या है आपकी Audible साउंड है। बताओ समझ में आया क्या? 80 डेसिबल फॉर ह्यूमंस, ठीक है बेटा, ये जो है ना 80 डेसिबल्स नहीं, 0 डीबी से चालू हो जाता है। जो बिल्कुल सॉफ्ट वॉइस होती है ना, पिन ड्रॉप साइलेंस, उसमें कोई धीरे से बोल देता है, वो भी 5 डीबी 10 डीबी की होती है। ये मैक्सिमम जो वैल्यू जा रही है वो 120 डीबी तक जाती है, ठीक है। ये सारी बातें मैंने पहले भी बता रखा है। वो साउंड लेवल अलग था, लॉग के फॉर्मेट में आपने पढ़ा था, sound level is equal to 10 log I by I naught. याद करो, याद आ रहा है क्या बच्चों? ठीक है, हाँ, किल द चैट बॉक्स, मस्त आराम से पढ़ाई करेंगे अपन। और बताओ कोई किसी को डाउट है तो इसके अंदर बताओ, किसी कोई समस्या कोई दिक्कत तो बताओ, फिर आगे बढ़ेंगे। अगर तुम्हें कोई समस्या नहीं है तो फिर अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सर ये लास्ट लेक्चर है क्या? हाँ, नहीं नहीं यार, अभी इसके अलावा थोड़े बहुत लेक्चर्स और है, टेंशन मत लो। तुम्हें बहुत अच्छे लेवल पे जाके जो है ये IOQJS लेवल के लिए पढ़ा रहा हूं मैं, तुम्हें इक्वेशन ऑफ वेव भी कवर करूंगा, इंटरफेरेंस, कंस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव वो भी कवर करूंगा, सारी चीजें कवर करूंगा, ठीक है। चलो चलो, अच्छा तुम लोग जो है ना लाइक करके तुरंत सपोर्ट करते रहना, लाइक करते रहना, शेयर करते रहना, बिकॉज कुछ बच्चे नाराज हैं, वो नाराज वाले बच्चे क्या करते हैं, डिसलाइक कर जाते हैं। अब देखो उनको जो है समय के साथ वो अपने आप खुश हो जाएंगे, बट जो है बच्चे हमारे साथ जुड़े रहे, do support us, do like the video. Then इसके अलावा जो है अपन आगे बढ़ते हैं। अब देखो Ultrasonic Waves को कैसे डिफाइन किया है, Ultrasonic Waves and Infrasonic Waves, इसके बारे में जो है NTSE के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट तुम्हारा ये लेक्चर रहने वाला है, ठीक है। A longitudinal waves whose frequency is above the upper limit of audible range, ठीक है, is 20 kilohertz, ठीक है, is called ultrasonic waves. तो बच्चों बड़ी सिंपल सी बात है, अल्ट्रासोनिक में क्या है, 20 किलोहर्ट्ज के ऊपर, मतलब फ्रीक्वेंसी जो है 20,000 हर्ट्ज जो है इससे बड़ी होनी चाहिए तो वो अल्ट्रासोनिक है। It is generated by very small sources, example quartz crystal, ठीक है। क्वार्ट्ज क्रिस्टल है क्या भाई? क्वार्ट्ज क्रिस्टल एक ऐसी चीज है जिससे आप वेव्स को जनरेट कर रहे हैं। कौन सी वेव्स को जनरेट कर रहे हैं? ठीक है, बहुत छोटे से छोटे सोर्सेज होते हैं ये, एंड अल्ट्रासोनिक फ्रीक्वेंसीज को ये जनरेट करते हैं। अब द लिमिटेशन है कि तुम इस आवाज को नहीं सुन सकते हो। अगर तुम्हें ऐसा लगे कि सर अल्ट्रासोनिक है बहुत जोर से सुनाई देगी, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों। अल्ट्रासोनिक का क्या मतलब है यहां पर? हाइयर फ्रीक्वेंसी की। हाइयर फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है? नंबर ऑफ वाइब्रेशंस ज्यादा होंगे, मोर नंबर ऑफ वाइब्रेशंस, इसका मतलब ये होता है मोर नंबर ऑफ वाइब्रेशंस, ठीक है। बड़ी बेसिक सी बात, बड़ी इंपॉर्टेंट सी बात ये तुम्हें बताई। देखो ज्यादा डीप में मत जाना कि सर ये समझाओ क्वार्ट्ज क्रिस्टल किस तरह से वर्क करता है, क्या होता है, कैसे होता है, ठीक है। बहुत बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग है, आपको ये चीज ध्यान रखनी है, नाम याद रखना है। नेक्स्ट देखो Infrasonic Waves. आप सब लोगों ने देखा होगा कि यार अर्थक्वेक आता है, अर्थक्वेक आता है तो जानवरों को पता चल जाता है, they are able to detect कि भाई कुछ तो होने वाला है। Why, what is the reason? Because उनके अंदर कैपेसिटी होती है कि वो इंफ्रासोनिक फ्रीक्वेंसी को भी पकड़ पाते हैं, सुन पाते हैं, ठीक है। So a longitudinal elastic wave whose frequency is below the audible range, below the audible range मतलब less than 20 hertz, is called an infrasonic wave. It is generally generated by large sources, example earthquake. तो देखो डिफरेंस देखो, लार्ज सोर्सेज जो हैं वो इंफ्रासोनिक क्रिएट कर रहे हैं। And small sources like quartz crystal, ये क्या कर रहा है? क्वार्ट्ज क्रिस्टल क्या कर रहा है? अल्ट्रासोनिक प्रोड्यूस कर रहा है। बड़ी सिंपल सी बात है, ये देखो, ये अर्थक्वेक आ रहा है यहाँ पे, एंड अर्थक्वेक की वजह से ये वाइब्रेशंस, ये वाइब्रेशंस, बहुत बच्चों जैसी बात है, अगर किसी को भी डाउट है तो पूछो, वरना आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाय बेटा, sir sources of energy lectures कब होगा? बेटा इसके बाद सवा बारह पे सोर्सेज ऑफ एनर्जी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सर तो क्या सौ क्वेश्चंस फॉर IOQJS बंद हो जाएगा बेटा? हाँ बेटा, क्योंकि जो है दिन में तीन बजे मैं वहां पर जो है वैसे भी IOQJS कवर कर रहा हूं आप लोग के लिए, ठीक है। तो IOQJS वहां पे कवर करता रहूंगा दिन में तीन बजे, वो जो स्लॉट है आठ पीएम में IOQJS के लिए नहीं रन करेंगे, ठीक है। चलो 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 सर, सोर्सेज ऑफ एनर्जी बेटा सवा बारह पे है, सवा बारह पे सोर्सेज ऑफ एनर्जी है, सवा बारह पे सोर्सेज ऑफ एनर्जी है, बता दिया है पहले ही। शुरुआत का पहला स्लाइड देख लिया करो, सब समझ में आ जाता है, ठीक है। <laughs> आप गाना जोरदार गाते हो, अबे राजेश पढ़ ले बेटा, ठीक है। ध्रुव का नहीं पता। हाँ सोर्सेज ऑफ एनर्जी देखो, जो भी चैप्टर स्टार्ट होगा ना बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट होगा, बिल्कुल बेसिक से। चलो इस पे बिल्कुल ध्यान से देते हैं, आगे बढ़ते हैं, फिर आपकी जो बातें हैं आगे और समझने की कोशिश करेंगे। Sound of very high frequency greater than 20 kilohertz is called ultrasound. Production देखो इसका, these are produced by electronic oscillators. अब electronic oscillators using high frequency vibrations of quartz crystal. ये इलेक्ट्रॉनिक ऑसिलेटर्स क्या है? आपने देखा होगा यार हॉस्पिटल के अंदर जो है ऐसा कुछ मॉनिटर लगा होता है, उसके अंदर ऐसे ऐसे वेव दिखती रहती है पेशेंट की, ठीक है। ये जो है इलेक्ट्रॉनिक जो है डिवाइस है जहां पर आप जो है वेव्स को कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। तो वेव कैप्चर करके जो है आप यहां पर देख पाएंगे इसे। सो प्रॉपर्टीज क्या है इसकी, तो ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको मैं बताने वाला हूं। थियोरेटिकल चीजें हैं, थोड़ी बोरिंग होती है पर काम की बहुत होती है। Sound wave of all frequencies carry energy with them with increase in frequency. तो जैसे जैसे देखो बच्चों फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, vibrations become faster, more vibrations. ये बहुत काम की चीज है। फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो ज्यादा देखो ऐसे ऐसे वाइब्रेशन, ये देखो धीरे धीरे वाइब्रेशंस हो रहे हैं, ये क्या है, लेस फ्रीक्वेंसी। जल्दी जल्दी वाइब्रेशंस होंगे तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो जाती है यहाँ पे। Vibrations become faster and also energy contents and force increases. Energy भी बढ़ता जाता है, फोर्स भी इंक्रीज होता जाता है। When ultrasound travels in solid, liquid and gas, it subjects the particles of matter to face large force and energy. तो क्या होती है जब भी अल्ट्रासाउंड जो है किसी भी मीडियम में से ट्रेवल करती है, जैसे मान लो मैंने अल्ट्रासाउंड को एयर में भेजा, अल्ट्रासाउंड को सॉलिड के अंदर भेजा, अल्ट्रासाउंड को पानी के अंदर भेजा, उससे क्या होता है, उसकी जो एनर्जी होती है उससे पार्टिकल्स के अंदर बहुत ज्यादा फोर्स लगता है, बहुत ज्यादा एनर्जी पार्टिकल्स को मिल जाती है। यही चीज इसने बताई और बहुत ही सिंपल सा रीजन है, हाई फ्रीक्वेंसी मतलब हाई एनर्जी। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ वाइब्रेशंस ज्यादा हो रहे हैं, ज्यादा वाइब्रेशंस होंगे, कम टाइम में ज्यादा वाइब्रेशन हो रहे हैं, इसका मतलब क्या है, मोर अमाउंट ऑफ एनर्जी। तो आपको ये ध्यान रखना है, अल्ट्रासाउंड जो है उनकी बहुत ज्यादा एनर्जी होती है। ये कहां कहां यूज होते हैं, एप्लीकेशन देखो, इसका यूज देखो। सर फोर्थ लेक्चर नहीं है।
श्यान टेंशन मत ले, ट्रैकर के अंदर अपलोड कर दिया जाएगा, तुझे मिल जाएगा बेटा। अभी ये पढ़ ले ना, I, I will help you out. Session के एंड में तू जो भी बात बोलेगा मैं तेरी बात सुन के तुझे हेल्प जरूर करूँगा। अब देखो एप्लीकेशन ऑफ अल्ट्रासाउंड देखो, वेल्डिंग मेटल, आपने देखा ये मेटल को वेल्ड कर रहे हैं, कितने लोगों ने, तुम में से कितने बच्चों ने देखा है वेल्डिंग होते हुए? जनरल है, बहुत सिंपल सी बात है, वेल्डिंग होते हुए कितने लोगों ने देखा है बताओ? वेल्डिंग होते हुए कितने कितने बच्चों ने देखा है बताओ, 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 जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, वेल्डिंग होते हुए कितने लोगों ने देखा है? मैंने देखा है, वीर कह रहा है मैंने देखा है, श्रेयांश कह रहा है सर मी, श्रीनिवास भी कह रहा है, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, तुम सबने देखा है। मिस्टर बंसल, आँखें खराब होती है, <laughs> ठीक है, ज्यादा नहीं देखना होता है, ठीक है, आँखें खराब होती है, बट ऐसे एक, एक, एक झटके में तो देखा ही वहाँ कुछ हो रहा है, फिर तुमने आँखें मोड़ ली, ज्यादा नहीं देखना होता क्योंकि क्या होता है ना, बहुत ज्यादा लाइट यहाँ पर होती है, इसलिए मना करते हैं। चलो वो बात अलग है, मैंने तो अपने पड़ोस के घर में देखा है। अच्छा ठीक है, कंस्ट्रक्शन साइट्स पे जनरली देखने को मिलता है। अब देखो यार, ये तो क्या नॉर्मल प्रोसेस है वेल्डिंग का, आपने इसे हीट कर दिया, हीट करने के बाद क्या होगा, ये जो मेटल होगा वो मेल्ट होने लगेगा, मेल्ट होने से क्या हो जाएगा, दो मेटल मेल्ट होके जब लगाते हैं तो बढ़िया चिपक जाते हैं, फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। बट यार अगर आपको बहुत ही ज्यादा लेवल पे हीट करना है, आपने बोला कि सर टेम्परेचर हीट करने से किसी एक लेवल तक इंक्रीज होता है, but I want to increase to very high level, temperature को बहुत ऊपर तक इंक्रीज करना है, so what is the process, तो मैं क्या करूँ, ध्यान से देखो, they are use for welding metals like tungsten which can not be welded by conventional methods. तो क्या होता है ना, एक होती है अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग, अल्ट्रासाउंड के इस्तेमाल से वेल्डिंग की जाती है। कन्वेंशनल मेथड क्या है, हीट करो, इन एक रॉड को ये लेते हैं, ये रॉड क्या होती है, ये मेल्ट होती जाती है, एंड मेल्ट होने के बाद मोल्टन स्टेट के अंदर जब मेटल एक दूसरे से चिपकता है तो बड़ी अच्छी बॉन्डिंग कर लेता है वो, ठीक है। बट टंगस्टन के केस में ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्यों? क्योंकि उसे और ज्यादा हाई टेम्परेचर चाहिए, ठीक है। So one of the two pieces of the tungsten is held firmly against the other piece, तो दोनों पीसेस को जो है ऐसे टंगस्टन के ऐसे पकड़ के आप रख लेते हो। आप क्या करते हो आप, and then vibrated with an ultrasonic vibrator, ultrasonic vibrator से उसे वाइब्रेट किया ऐसे, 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 ऐसे। उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, high frequency vibrations, high frequency vibration मतलब high energy, high energy, friction, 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 high energy, high friction, इससे क्या होगा आपका, ज्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी, ज्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी, मोर टेम्परेचर, मोर टेम्परेचर से क्या हो जाएगा, मेल्ट, मेल्ट हुआ तो welding, that is the process, ठीक है। The heat produce due to friction, तो ये दोनों मेटल जो है ऐसे ऐसे हाई फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट हो रहे हैं, ऐसे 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 ऐसे, उससे क्या हुआ, ज्यादा हीट प्रोड्यूस हुई at the point of contact, ठीक है, melts the metal, on stopping the vibrator melted ends of metal fuse to form a tight weld, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है, अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग जो है टंगस्टन के केस में की जाती है, इसमें नॉर्मल वेल्डिंग जो है वो वर्क नहीं करती है, और इसका बड़ा सिंपल सा रीजन है क्यों वर्क नहीं करती है, क्योंकि इसको बहुत हाई टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है। कोई डाउट है तो पूछो यार, ठीक है।
टेंशन का फॉर्मूला सर, टेंशन का फॉर्मूला जो है बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं यार, किधर पूछ रहा है कहां पूछ रहा है। तो माँ काली देख प्रॉब्लम क्या हो रही है ना, लेक्चर चल रहा होता है ए फॉर एप्पल, तुम बोलते हो कि एक्स वाई जेड पढ़ा दो, नहीं पहले ये तो पढ़ो, एंड में जो है तुम्हारी बात जरूर सुनूंगा मैं, है ना, पहले ये पढ़ो। मेडिकल पर्पस देखो, अल्ट्रासाउंड को कैसे इस्तेमाल करते हैं मेडिकल पर्पस में, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड, ठीक है। माँ काली session के एंड में जितने भी टेंशन के फॉर्मूले हैं अपन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। The ultrasonic vibrations can be reflected from the boundaries between the materials of nearly same density. अब क्या होता है, अगर नियरली सेम डेंसिटी के मटेरियल्स हैं, ठीक है, तो लिखा क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आपने सुना होगा कि एमआरआई कराने जा रहा हूं, वहां पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आपने सुना होगा अल्ट्रासाउंड जो है होने वाला है, उसका एक फोटो दिखाऊंगा तुम्हें अभी अल्ट्रासाउंड का, देखना। So ultrasonic vibrations can be reflected from the boundaries between the materials of nearly same density. अगर मान लो डेंसिटी कुछ थी, दूसरे की डेंसिटी बिल्कुल हल्की सी चेंज हुई, वहां से भी ये रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाते हैं, ठीक है। This technique is used in scanning the internal organs of human body. तो क्या टेक्निक है, यहां पर रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन को इस्तेमाल किया जाता है। It is superior to the x-ray scanning. X-ray scanning से बहुत ज्यादा सुपीरियर है ये technology, as it does not cause any harm to human cells unlike x-ray. तो आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा, जो पर्सन एक्सरे करता है जनरली, ठीक है, उसने कुछ एप्रिन जैसा पहना होता है, उसने ऐसा जो है आगे ऐसी शील्ड लगा रखी होती है, एंड फिर वो क्या करता है, आपका हाथ ऐसा रखवाता है, हाथ का एक्सरे कराने, तो एक फिर दीवार के पीछे जाता है, वहां जाके बटन चालू करता है, फिर निकल के आता है आपके सामने। वाई? क्योंकि अगर आपका तो क्या हुआ, मान लो पांच छह महीने में एक बार एक्सरे हुआ या साल भर में एक बार एक्सरे हुआ, कोई इंजरी हुई, तो वो पर्सन तो दिन भर एक्सरे के बीच में रहता है। अगर वो पर्सन पे इतनी सारी एक्सरेज हिट करेगी तो eventually it will be harmful. तो एक्सरे अगर आप रेगुलरली करा रहे हो तो वो आपकी बॉडी के लिए हार्मफुल है। बट ये जो सुपीरियर टेक्नोलॉजी है जहां अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशंस का इस्तेमाल करके वो जो रिफ्लेक्शंस हो रहे हैं उससे इमेज क्रिएट की जाती है, वो जो है उस चीज में इतना हार्म नहीं है जितना एक्सरे के अंदर हो रहा है। तो ध्यान से देखते हैं इस टेक्नोलॉजी में जो है किस तरह से हो रहा है। यहां पर देखो एक्सरे के अंदर ऐसा देखा आपने। So instrument which uses ultrasonic waves for getting the images of internal organs of human body is called ultrasound scanner. तो अल्ट्रासाउंड स्कैनर क्या करता है, अपने इंटरनल ऑर्गन्स को भी स्कैन करके ला देता है। जब आप एक्सरे कराते हैं तो आपको सिर्फ बोन्स का स्ट्रक्चर मिलता है, बट जब आप अल्ट्रासोनिक जो है अल्ट्रासाउंड स्कैनर से जो है करवाते हैं तो आपको जो है फ्लैश का जो है आपका उसका भी स्ट्रक्चर पूरा का पूरा मिल जाता है, ठीक है। So in this technique the ultrasound waves travel through the tissues of the body and gets reflected from the region where there is a change in density. जैसे ही डेंसिटी में चेंज आता है ये रिफ्लेक्ट कर जाती है। तो ये इसकी खास बात है, इसकी वजह से जो है आप अच्छे से इमेज यहां पर क्रिएट कर पाते हैं। ये एक्सरे है जिससे आपने सिर्फ बोन्स का लिया। ये देखो यार, आप लोगों ने टीवी पे ऐसा देखा होगा, देखा है या नहीं देखा बताओ यार, ऐसा आप लोगों ने टीवी पे देखा होगा जरूर।
ठीक है, देखा है या नहीं देखा बताओ यार। NTSE यूपी का नहीं आया। अरे बेटा कार्तिकेय, हर स्टेट के NTSE का भी आया ही नहीं है, वो एक दो दिन में रिलीज करेंगे, तसल्ली लो, तसल्ली रखो, पहले समझो। एक्सरेज तो लेट कहां से है? नहीं लेट नहीं है, एक्सरेज हार्मफुल है, लेट थोड़ी एक्सरे। ये बात समझ में आई क्या? ये जो यहां पर किया जा रहा है, ठीक है, these reflected waves are then converted into electrical signals, electrical signals में करते हैं कन्वर्ट। तो यार देखो जनरली जो है अल्ट्रासाउंड नाम से जो है यही चीज दिमाग में आती है, वो दिखाते हैं ऐसे हॉस्पिटल्स के अंदर कि ये आपका बेबी है, एंड बट जो पेरेंट्स है बड़े खुश हो जाते हैं देख के, ठीक है। तो ये जो है जनरली अल्ट्रासाउंड से नाम दिमाग में वही जो चीज है आती है, टीवी पे बहुत बार देखा होगा आपने ऐसा, ठीक है। सो रिफ्लेक्टेड Waves को आपने इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में क्रिएट करके एक इमेज जो होती है वो स्क्रीन के ऊपर बच्चों बना दी होती है यहाँ पे। So these signals are then displayed on TV monitor और can be printed on a film, ठीक है। आप या तो टीवी के जो है मॉनिटर पे देख सकते हो लाइव लाइव, या फिर आपने बोला कि नहीं इसे जो है एक जगह प्रिंट करके दे दो मुझे, तो, तो प्रिंट करके भी इसे परमानेंट आप अपने पास रख सकते हो, ठीक है। This technique is called ultrasonography and helps doctor to detect, ठीक है। अब ये मत बोलना कि सर ये इलीगल है, इलीगल ये नहीं है, इलीगल होता है कि आप पता करवाओ कि ये मेल है बच्चा या फीमेल है, ठीक है। वो चीज जो है गवर्नमेंट ने इलीगल बोली है, उसका बहुत सिंपल सा रीजन है, ठीक है। यार इंडिया के अंदर ये भावना बनी हुई है, ठीक है, कि पेरेंट्स जो होते हैं वो चाहते हैं कि यार बेबी बॉय होना चाहिए, ठीक है। तो दैट इज वाई बहुत सारी जो है ऐसी खराब खराब सिचुएशंस हैं, ऐसी चीजें हो रही हैं देश के अंदर, जिसके कारण भारत सरकार ने बोला कि यार टेंशन ही खत्म करो, you can not check, baby boy है बेबी गर्ल है आप चेक नहीं कर सकते, बट ये तो करा सकते हो, इसके अंदर कोई मना नहीं है। सो डॉक्टर के पास एक लिमिटेशन है, डॉक्टर के पास देखो अगर वो इतना कर पा रहा है तो वो चेक करके बता सकता है, बट डॉक्टर्स को बोल रखा है कि अगर आपने बताया ये तो ये इलीगल में काउंट होगा। समझ में आया क्या बात, ठीक है। सर क्यों डेंसिटी बढ़ती है तो रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है, that is the, that is the property of ultrasound. जैसे ही डेंसिटी में बदलाव आता है, थोड़ा सा भी डेंसिटी में बदलाव आता है, वो रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। तो देखो यहां पर जो है सेम डेंसिटी है, ये पूरा फ्लूइड है, यहां पर जो एक फ्लैश जैसा स्ट्रक्चर आ रहा है तो इसकी डेंसिटी बदल गई, तो इसकी प्रॉपर्टी है कि जैसे ही डेंसिटी में डिफरेंस आएगा ये रिफ्लेक्ट कर देगा। समझ में आई क्या बात? हाँ, determination is illegal but you can always, you can always see कि देखो कैसा दिख रहा है ये बेबी, ठीक है, ये तो आप हमेशा देख सकते हो, ठीक है। चलो, NTSE के किसी भी स्टेट ने स्टेट स्पेसिफिक अभी अपडेट नहीं डाला है। कल ही तो सरकार ने बोला है NTSE 13 दिसंबर कराएंगे, उन्हें एक दो दिन का मौका तो दो, ठीक है। जैसे ही आएगा हम तुम्हें बता देंगे, टेंशन नहीं लो, ठीक है। देखो ध्यान से, अब आगे देखो, abnormalities such as stones in gall bladder and kidney और ट्यूमर्स इन डिफरेंट ऑर्गन्स, तो वो ये भी चेक कर सकते हैं कि कहां कहां पर बॉडी के अंदर ट्यूमर है। ट्यूमर का मतलब क्या होता है ना, गांठ बन जाना, ठीक है। आप जनरली देखना, आपको ये जो पार्ट होता है ना, ये वाला, यहां पर ऐसे अंदर हाथ लगा के ऐसे चेक करोगे ना, आपको जो है ट्यूमर जैसा कुछ स्ट्रक्चर दिखेगा यहाँ पे, ठीक है। अब देखो ट्यूमर जो है होना नॉर्मल भी है, और ऐसा बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये चीज आ जाती है कि ट्यूमर होना मतलब कैंसर ही है, ठीक है, ऐसा नहीं है भाई, ठीक है।
ट्यूमर जो होते हैं कुछ कुछ कैंसर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, बट सारे ट्यूमर कैंसर नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये चीज जो है मिसकंसेप्शन जो है उसको हटा देना अपने दिमाग से। इसके अलावा किडनी स्टोन्स जब हो जाते हैं तो किडनी स्टोन्स कैसे चेक कर सकते हैं? With the help of ultrasonography, इसकी वजह से जो है आप चेक कर सकते हैं। Ultrasound waves of high intensities are employed to break small stones in the kidney into fine grains. पहले ऐसे कहा जाता ना कि यार किडनी के अंदर जो है इसके अंदर स्टोन है तो इसका स्टोन का ऑपरेशन करना पड़ेगा ऐसा वैसा, ठीक है। अब टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा इंप्रूव हो चुकी है कि आप स्टोन्स को क्या करते हो, अंदर ही है वो किडनी के अंदर, बाहर से अल्ट्रासाउंड से ही उसे ब्रेक कर देते हो। अल्ट्रासाउंड मतलब हाई हाई फ्रीक्वेंसी जो है उसको आपने वहां पर मारा, उससे जो है बहुत ज्यादा वाइब्रेशंस हुए, वाइब्रेशंस की वजह से वो स्टोन जो है छोटे-छोटे फाइन पार्टिकल्स में ब्रेक हो गया। The fine grains then get flushed out with urine, ठीक है। तो ये बाय द टाइम जो है ये फ्लश्ड आउट हो जाते हैं, ठीक है। सर ये गलत लड़कियां होना घर का सम्मान है, वो तो सब जानते हैं मनोज बेटा, बट वो तो एक धारणा बता रहे हैं हम, ऐसा माना जाता है, इसलिए भारत सरकार ने डॉक्टर्स को बल दिया, मत करो यार, ठीक है, तोड़ देते हैं, सही बात है यार, ठीक है, बहुत सही कह रहे हैं तो। हाय ध्रुव, बच्चे कह रहे थे ध्रुव क्यों नहीं आया। हाँ, NTSE के लिए बहुत काम का है जो चीज मैं तुम्हें करवा रहा हूं, this will be covered in NTSE, NTSE के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ड्रिलिंग होल्स और making cuts of desired shape. अब देखो ऐसा जो है ये कट जो है आपने देखा होगा, ऐसे ड्रिलर होते हैं जो वर्क कर रहे होते हैं। जस्ट इमेजिन करो इस ड्रिलर को जो है मैं ग्लास के ऊपर चलाता हूं, जैसे ही मैं ड्रिलर को ग्लास के ऊपर चलाऊंगा ना क्या हो जाएगा, इमेजिन करना एक ग्लास की प्लेट है उसके ऊपर ऐसे ड्रिलर चलाया, वो ग्लास की प्लेट एकदम से टूट जाएगी यार, ठीक है, वो टूट जाएगी क्योंकि इसके जो वाइब्रेशन है, वाइब्रेशंस पूरे प्लेट में ऐसे जा रहे होंगे, ऐसे जा रहे होंगे, ऐसे जा रहे होंगे, ऐसे जा रहे होंगे, ऐसे हर जगह वाइब्रेशन जा रहे होंगे, उससे क्या होगा, चटक जाएगी, अपन कहते हैं ना ग्लास की प्लेट टूट गई। तो ये ऐसे ड्रिल वाले मेथड ग्लास के ऊपर वर्क नहीं करते, बिकॉज ग्लास क्या है, बहुत फ्रेजाइल है, एकदम से टूट जाएगा, ठीक है। तो जरा समझे यहाँ पर अल्ट्रासाउंड का क्या यूज कर सकते हैं अपन। So we can use a hammer and a steel punch to make holes in metal plates, ठीक है। मेटल प्लेट्स में तो क्या है, हैमर और वो लिया, हथौड़ी ली, चालू हो गया आप, ठीक है। प्लास्टिक शीट्स और other solid material, such holes can also be made using ultrasonic vibrations produced in a metallic rod. आप ये चीज क्या कर सकते हो, अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशन से भी बना सकते हैं। देखो गाइस, कॉल्ड ए हॉर्न, इसे हॉर्न कहते हैं, अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशंस को जब यूज करते हैं अपन तो। The horn acts like a hammer, hammering the plate about 100,000 times per second, ठीक है। आप जोर से नहीं मारते हो, ऐसे इमेजिन करना, देखो अगर मैं बोलूं कि ये पेन है, मैं अपने हाथ पे से धीरे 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 ऐसे ऐसे मारता रहूं, जल्दी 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 जल्दी, देखो जल्दी जल्दी ऐसे मारता रहूं, बहुत जल्दी जल्दी, इसकी फ्रीक्वेंसी को कम करता जाऊं, मतलब बढ़ाता जाऊं जल्दी, तो आपको लगने लग जाएगी। बट अगर कोई ऐसे टच करे कुछ भी नहीं होगा। जल्दी जल्दी वाइब्रेशन इंक्रीज करते जाओ, ज्यादा फोर्स मत लगाना, वाइब्रेशन इंक्रीज करते जाओ। ये है आपका इस तरह से अल्ट्रासाउंड टेक्नोलॉजी। जल्दी जल्दी बहुत सारे वाइब्रेशंस कराते जाते हैं, उससे हल्का हल्का धीरे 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 होल होता जाता है। तो इससे क्या होगा, कंटिन्यूस वाइब्रेशन से, हाई फ्रीक्वेंसी से ज्यादा हीट प्रोड्यूस होगी और आप बहुत इजीली होल कर लोगे।
रादर देन अगर आप हथौड़ी लेके बैठ जाओगे, ऐसे मार रहे हो कील से, तो ग्लास पक्का टूटेगा ही टूटेगा आपका। The shape of the hole is the same as that of the tip of the horn. तो ये जो है, मान लो ये आपका हॉर्न है, ठीक है, ये जो इसकी टिप है ना, ऐसा ही होल आगे से बनेगा, क्योंकि उस टिप से ही तो आप छेद कर रहे हो, ठीक है। The shape of the tip can be designed as per the requirement of the application. जिस, जिस तरह का आप स्ट्रक्चर बनाना चाहते हो उस साइज, उस तरह का आप टिप जो है डिजाइन कर सकते हो। Ultrasonic cutting and drilling are very effective for the fragile material. Fragile जो होता है ना, जो एकदम से चटक जाए, टूट जाए, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, like glasses, for which ordinary methods do not give good results. तो ऑर्डिनरी मेथड यहाँ पे नहीं लगते। और बताओ बच्चों, NTSE ने हड़कंप मचा दिया। टेंशन मत लो तुम, तुम लोग की सारी चीजें दुख दुविधा सॉल्व करने के लिए हम हैं यहाँ पे, ठीक है। रिफ्लेक्ट होने से क्या होता है, देखो कोई भी लाइट रे जो है वो आपने भेजी, वो रिफ्लेक्ट होके जब आपके पास सिग्नल आ रहे हैं तो आप उसकी इमेज बना सकते हो ना यार। इमेज कब बनती है? रियल इमेज, जब रिफ्लेक्टेड रेज जो है आप एक स्क्रीन पे ऑब्टेन करते हो। तो उसी तरह से उन्होंने अल्ट्रासाउंड भेजी। तुम इसको लाइट से इमेजिन मत करो, तुम सोचो कि कुछ चीज एक भेजी ऐसी, वो टकरा के वापस आ रही है, उसकी इमेज बना दी आपने रिफ्लेक्टेड रेज की, that is known as reflected rays का यूज करना। समझ में आई क्या बात? जितने भी बच्चे NTSE रजिस्ट्रेशन के बारे में जानना चाह रहे हैं, स्टेट स्पेसिफिक वीडियो लेके जल्द ही तुम लोग के सामने आज के दिन में जरूर आऊंगा एंड तुम्हें क्लैरिटी से बता दूंगा, टेंशन मत लो। सर मेरी क्लास चल रही है, अभी 20 मिनट का ब्रेक है, तो पढ़ ले फिर फटाफट से ध्रुव, ठीक है। चल देख गाइस आगे बढ़ते हैं। अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग क्या है? आपने देखा होगा कुछ कुछ ऐसी चीजें होती है जिसको क्लीन करना पॉसिबल ही नहीं होता है। जस्ट इमेजिन करो, एक चेन है, पतली सी चेन है, बिल्कुल गोल्ड की चेन है, पतली सी चेन है, या फिर कोई सिल्वर की चेन है, कुछ ऐसी चेन है पतली सी जिसके बीच में तो ब्रश भी नहीं जा सकता साफ करने के लिए। उसे कैसे क्लीन करेंगे? उसे क्लीन करने का ये तरीका है, देखो ध्यान से। यहां पर तो ये क्या करता हुआ दिखा रहा है आपको, इसने एक पानी का एक टब ले रखा है, उसके अंदर इसने जो भी चीज डाली इसे गर्म करना है, मतलब गर्म कर रहा है, वो कैसे कर रहा है, with by sending the ultrasound in this, ठीक है। तो इस चीज को समझो क्या कह रहे हैं यहां पर। We normally clean dirty clothes, plates और other large objects by applying detergent और ऑर्गेनिक सॉल्यूशंस। रबिंग एंड वॉशिंग, आप रब करते हैं, धोते हैं चीजों को, वो साफ हो जाती है, ठीक है। But for small parts such as those used in watches, electronic components, ठीक है, अगर मान लो वॉच के छोटे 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 पार्टिकल्स है, उसको कैसे साफ करेंगे? उसको पानी में थोड़ी धो सकते हैं, ठीक है, that is not possible. Odd shaped parts such as spiral tube, कोई ऐसी स्पाइरल ट्यूब है, ऐसी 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 ट्यूब, इमेजिन करना ये ट्यूब है, ये ट्यूब है, अब इसको कैसे धोगे भाई? यहां पर तो जो है आपका ब्रश भी नहीं जा पाएगा, कैसे क्लीन कर सकते हो? It will be, it will be very difficult. And parts located in Hard to reach places. This method is inconvenient and sometimes impossible. तो इनको धोना जो है पॉसिबल नहीं है, बहुत इनकन्वीनियंट मेथड हो जाएगा ऐसे अजीब अजीब स्ट्रक्चर्स का। तो what we are doing, important चीज है ध्यान से समझना, that what we are doing, such objects are placed in a cleaning solution and ultrasonic waves are sent into the solution. तो आपने क्लीनिंग सॉल्यूशन लिया, ऐसा सॉल्यूशन जो उसके पार्ट्स को डैमेज ना करे, ठीक है। ऐसा मत करना कि ये घड़ी है, घड़ी को पानी में डाल दिया, घड़ी डैमेज हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे पार्ट्स जो डैमेज ना हो, ऐसे सॉल्यूशन में उसको डाला। Because of vibrations at high frequency, all dirt and grease particles get detached from the surface and object gets thoroughly clean. तो ये टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर आपने सॉल्यूशन के अंदर उस पार्ट्स को डाल दिया एंड अल्ट्रासाउंड को फेंका। अल्ट्रासाउंड से जो है वो वाइब्रेशंस, हाई वाइब्रेशंस की वजह से डस्ट एंड ग्रीस जो है उससे सेपरेट हो गई। बात समझ में आई क्या? ठीक है सर, ये आपने करा दिया बेटा, आज ही करा रहा हूं, ये आज पहली बार जो है तुम लोग को कवर करा रहा हूं अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग। अब देखो ultrasonic detection of defects in metal, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आपने बोला कि सर एक मेटल का क्यूब मैं खरीद के लेके आ रहा हूं, मेटल का क्यूब मैं खरीद के लेके आ रहा हूं, ये क्यूब है, एंड मान लो यहां पर अंदर एक हल्का सा क्रैक था, इस क्रैक की वजह से क्या हो जाएगा, इसकी स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगी, इसकी स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। अब आपने क्या किया, इसको लगा दिया, एक ब्रिज बन रहा था, फ्लाईओवर वाला ब्रिज, उसके अंदर बोला इस मेटल के पार्ट को यूज कर लो आप, ठीक है। मेटल का क्यूब था, इसके अंदर क्रैक था, इसकी स्ट्रेंथ डिक्रीज हो गई, अब वो ब्रिज तो सेफ रहा ही नहीं। बट मैं इस, इसके अंदर का जो क्रैक है उसे डिटेक्ट कैसे करूं, पता कैसे करूं? बहुत सिंपल सा तरीका जो अभी अभी मैंने एक बात बताई है, आप अल्ट्रासाउंड यहां से फेंको, जैसे ही वो देखेगा क्रैक है, क्रैक का मतलब क्या है, चेंज इन डेंसिटी। क्रैक में क्या है, खाली है, हल्का सा वॉइड है, चेंज इन डेंसिटी, तो साउंड क्या होगी, अल्ट्रासाउंड रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाएगी। अगर रिफ्लेक्ट होके आ गई तो आप बोल सकते हो there is a change in density. Change in density इसका मतलब इसके अंदर इंप्योरिटी है, या तो इंप्योरिटी है या क्रैक है, तो ये नॉट फिट टू यूज है। बहुत इंपॉर्टेंट तरीका, बहुत काम का तरीका है ये, ठीक है। तो देखो guys, metallic components are used in buildings, bridges, machines, scientific equipments and so on. If there are cracks और होल्स इनसाइड द मेटल, अगर आपने जो यूज किया उसके अंदर कोई क्रैक है या होल है, तो हम क्या करेंगे, the strength of the structure और component is reduced and it can fail. तो आपने देखा कि जो उसकी स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होती जाएगी और वो फेल हो सकता है, कोलैप्स हो सकता है। So what we are doing, such defects are not visible from the outside. आपको बाहर से दिखेगा बिल्कुल मस्त है, बिल्कुल सुंदर है, बिल्कुल स्वस्थ है, बट आपका नुकसान हो जाएगा। Ultrasonic waves can be used to detect such defects. Ultrasonic से क्या कर सकते हो, आपने भेजा उसे, वो टकरा के वापस आई, आप बोलेंगे कि कुछ ना कुछ इसके अंदर प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम से जो है आप इस चीज का यहां पर पता लगा सकते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो है यहां पर हमने आपको बताई है इसके यहां पर। Ultrasonic waves are sent through the metallic objects under study. If there is no crack और cavity in its path, it goes through the object, ठीक है। तो आपने क्या किया, देखो ध्यान से, ये मेटल का क्यूब रखा, यहां से अल्ट्रासाउंड भेजी सारी, एंड यहां पर आपने क्या किया, यहां पर डिटेक्टर लगा दिए सारे, ये डिटेक्टर है इधर। अब क्या होगा, ये जा रही, ये जा रही, जहां पर डिटेक्टर पे कमी आपको महसूस हुई, आप क्या बोलेंगे, सर डिटेक्टर में कमी महसूस हो रही है, इसका मतलब साउंड जो है यहां से रिफ्लेक्ट करके वापस जा रही है, जा रही है, इसका मतलब बीच में कुछ ना कुछ इंप्योरिटी या कुछ ना कुछ जो है क्रैक्स हो सकते हैं, ठीक है। If there is no crack और cavity in its path, it goes through the object, सारी की सारी चली जाएगी, डिटेक्टर पे आपको 100% मिल जाएगी। But a detector placed on the other side detects the transmitted wave, ये डिटेक्ट कर रहा है यहां पे detector. A defect present in the path of the wave reflects the wave, अगर बीच में डिफेक्ट होगा तो ये रिफ्लेक्ट होके वापस चली जाएगी, ये वापस जा रही है, ये वापस जा रही है, ये वापस जा रही है, ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी। क्यों? बिकॉज इसके अंदर यहां पे एक डिफेक्ट था, ये रहा defect. Thus the intensity of the emerging waves falls in the region that is in line with the defect. तो यहां पे क्या हो जाएगी, इंटेंसिटी घट जाएगी बच्चों। इंटेंसिटी घट जाने से आप क्या कह सकते हो, आप साफ-साफ कह सकते हो कि सही गड़बड़ है सर इसके अंदर। When this happens we know that the object has defect inside. आप पहचान जाओगे कि भैया गड़बड़ है, डिफेक्ट है यहां पे। Ordinary sound is not used for this application because ordinary sound will bend considerably round the corners of cracks. Original sound में क्या होता है, ऑर्डिनरी साउंड में जैसे जो Audible रेंज में होती है, आपने आवाज को भेजी एंड आवाज ने देखा यार बीच में जो है थोड़ा सा क्रैक था यहां पर, या फिर बीच में वॉइड था, वॉइड खालीपन, ठीक है। तो साउंड क्या हुई, यहां से गई और वो टकरा के ऐसे चली जाएगी, ऐसे चली जाएगी, ये ऐसे ऐसे चली जाएगी, ठीक है। तो साउंड क्या होती है ना, जो आपकी Audible रेंज होती है वो ऐसे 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 साइड से चली जाती है, बट अल्ट्रासाउंड जो होती है ना वो बिल्कुल सीधी जाती है, वो ऐसे साइड में नहीं जा पाती, ठीक है। सीधी गई और अगर रिफ्लेक्ट होके आ गई इसका मतलब भाई गड़बड़ थी, कुछ तो गड़बड़ है, आपको पता चल जाएगा। एंड इसने क्या बोला, and will emerge on the other side at almost full intensity. तो अगर आप Audible रेंज ऑफ साउंड को भेजते हैं तो वो यहां पर काम नहीं कर पाती है, अल्ट्रासाउंड काम करती है। क्या ये मेथड समझ में आया क्या? इसके ऊपर थ्योरेटिकल क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है, बताओ गाइस समझ में आया क्या? आज क्लास बहुत लंबी हो गई, अभी तो क्लास को चालू हुए कितना, 25 प्लस 15, 40 मिनट्स हुए हैं बेटा। सर फिजिक्स की कोई अच्छी बुक बताएं, एच सी वर्मा इलेवन ट्वेल्थ सबसे बढ़िया बुक, सबसे प्यारी बुक, ठीक है। आज का स्टडी वीडियो का टाइमिंग क्या है, स्ट्रेटेजी वीडियो जो है लेट नाइट को ही लेके आऊंगा क्योंकि वही स्लॉट जो है अवेलेबल है, बाकी तो लेके सुबह से लेके रात तक जो है भयंकर जो है फील्ड है, बट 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 तुम्हारे लिए जरूर लेके आऊंगा मैं, है ना, ठीक है। ये चीज निपटी अपनी। अब देखो इमल्शन ऑफ इमिसिबल लिक्विड्स, इससे क्या है, अगर मान लो दो ऐसे ऐसे लिक्विड थे जो आपस में मिल नहीं सकते, तो आप क्या करते हो, उनको शेक करते हो, मिलाते हो।
शेक करने के बाद भी नहीं मिल रहे तो आप उसे हीट करते हो। भैया हीट करना या फिर Ultrasonic साउंड को भेजना एक ही तो बात है। Ultrasonic साउंड से क्या होगा? हाई वाइब्रेशंस, उस वाइब्रेशन से क्या होगा? वो मिक्स होना चालू हो जाएँगे, ठीक है। So when a strong beam of ultrasound is pass through a liquid, it is heated to a very high temperature. वो क्या होता है? लिक्विड हीट अप हो जाता है अल्ट्रासाउंड भेजने की वजह से। This fact is utilized in preparing homogeneous stable emulsion of immiscible liquids. जो लिक्विड आपस में मिल नहीं सकते थे उनका आपने सॉल्यूशन बनाया कैसे? अल्ट्रासाउंड भेज के। अल्ट्रासाउंड ने क्या किया? हाई वाइब्रेशंस कराए, हाई वाइब्रेशन से हीट एनर्जी प्रोड्यूस हुई एंड वो मिक्स हो गए। Ultrasound treated honey does not crystallizes, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। अगर आपने जो है हनी को जो है शहद को गर्म कर दिया, गर्म करने के बाद क्या होता है? वो क्रिस्टलाइज हो जाता है। बट अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड से क्या हुआ? वो आपने उसे बहुत भयंकर तरह से मिक्स कर दिया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है। अल्ट्रासाउंड हाई, हाई एनर्जी उसके अंदर है, हाई वाइब्रेशन से बहुत हीट प्रोड्यूस हो गई थी। अब जो है वापस वो क्रिस्टल्स में कन्वर्ट नहीं होता। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, इसके ऊपर भी सवाल बन सकता है बच्चों। गैल्टन्स विसल, यार ये भी बड़ी काम की चीज है। ये एक तरह की ऐसी विसल होती है, देखो ध्यान से, गैल्टन्स विसल। अब जब इसे आप बजाते हो ना तो आपको आवाज नहीं आती, बट डॉग्स को आवाज आ जाती है। वाई? बिकॉज ये हाई फ्रीक्वेंसी साउंड प्रोड्यूस कर रही होती है, ठीक है। So it emits ultrasonic sound to attract dogs attention. आप नहीं सुन पाओगे पर डॉग्स सुन लेंगे इसको। ये भी एक विचित्र और इंपॉर्टेंट चीज। नेक्स्ट देखो, ये देखो, तुम लोग इसको देख के बोलोगे सर कोरोना वायरस इसी ने फैलाया है, मुझे मालूम है तुम्हारे यही जो है अल्फाज होंगे, शब्द होंगे। NTSE के लिए बच्चों कैलकुलस नहीं सीखना है, एक्सेप्ट अगर आप हरियाणा या फिर आंध्र प्रदेश से हो तो। हरियाणा या आंध्र प्रदेश वाले कुछ कुछ पूछ लेते हैं कभी कभार, बाकी हरियाणा एपी के अलावा कोई और स्टेट से हो तो कैलकुलस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, नॉट रिक्वायर्ड। इसका फायदा क्या हुआ? इसका फायदा ये हुआ ना यार, देख हाई, हाई इंटेंसिटी की साउंड है। हाई इंटेंसिटी मतलब हाई एनर्जी, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी मतलब high energy, high frequency high energy, high energy मतलब दूर तक आवाज जाएगी, दूर तक, ठीक है। तो डॉग्स जो बहुत दूर होंगे वो भी इसे सुन के आ जाएँगे। समझ पाया क्या बेटा बात? ठीक है, बिहार वाले को भी नहीं पढ़ने की जरूरत, सिर्फ हरियाणा एपी वाले जो है उनको कभी कभार कैलकुलस का पास्ट में सवाल दिया गया है, बाकी किसी स्टेट ने दिए, ठीक है। सर तो विसल का क्या फायदा हुआ? अरे भाई डॉग्स को बुलाने के लिए बजाई थी, डॉग्स ने सुन ली ना। सर ने एनएससीजीएस के लिए कराया था, बिल्कुल ध्रुव कराया। Sir do you know Dakshana foundation? हाँ बेटा मैंने नाम सुना है दक्षिणा फाउंडेशन का। सर पांच मिनट बाद स्कूल का लास्ट लेक्चर खत्म हो जाएगा, ठीक है, सवा बारह पे दोबारा मिलना सोर्सेज ऑफ एनर्जी में, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, bats fly in the darkness of night without colliding with other objects by the method of Echolocation. Echolocation क्या मेथड है ये? बैट्स क्या करते हैं ना, अल्ट्रासाउंड क्रिएट करते हैं। अल्ट्रासाउंड जाता है, टकरा के वापस आता है, उससे वो समझते हैं कि सामने ऑब्स्टेकल है एंड अपना पाथ चेंज कर लेते हैं। बैट्स को दिखाई नहीं देता है, अल्ट्रासाउंड से चीजें वो डिटेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। Bats emit high frequency ultrasonic squeaks while flying and listen to the echoes produced by the reflection of their squeaks. तो ये क्या करते हैं, टकरा के आवाज आई उसके एको को सुनते हैं, फिर उससे इंटरप्रेट करते हैं, नहीं भैया ऑब्स्टेकल है, नहीं भैया ये प्रे है, या फिर नहीं भैया ये खाली रास्ता है, वो डिटेक्ट कर लेते हैं sir from the objects in their path. From the time taken by the echo to be heard, bat be, uh, sorry, bats can जज the distance of the object. वो जज करते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं यार, इतना फास्ट उनका दिमाग होता है, समझो। अब ये इनका क्या है, बॉडी ही इस तरह से बनी हुई कि वो पूरा रिलेट कर लेते हैं, अच्छा भाई इतनी दूर है ये, ठीक है। In their path and hence avoid it by changing the direction. तो बैट्स देखते हैं, अरे भाई अल्ट्रासाउंड वहाँ से टकरा के आ रहा है, इधर मुड़ जाओ, इधर मुड़ जाओ, तो अपनी डायरेक्शन इस तरह से चेंज करते रहते हैं। Bats search their prey at night by the method of echolocation. तो इससे देखो इस तरह से, समझ रहे हो इस बात को, समझ रहे हो? बैट्स प्रे को कैसे देख ऐसी करते हैं, ठीक है, हाँ इसी तरह से देखो प्रे को ऐसे पकड़ते हैं, वो देखते हैं एक छोटी सी चीज है, इसको तो मैं खा सकता हूँ, ठीक है, इसको तो मैं खा सकता हूँ, वो जाते हैं पकड़ लेते हैं, खा जाते हैं। अगर वो देखते कि यार मैंने जो साउंड भेजी थी इतनी बड़ी साउंड भेजी थी ऐसे, और उसमें से कुछ भी लौट के नहीं है, मतलब सारी की सारी लौट के आ गई, मतलब पूरी बहुत बड़ी वॉल है, इसको तो नहीं खा सकता मैं, साइड से मुड़ जाओ। फिर वो देखते हैं इतनी छोटी सी चीज है, कुछ हवा में उड़ रही है चीज, फटाफट फटाफट उनका दिमाग इतना फास्ट कैलकुलेट कर रहा होता है चीजों को, इतनी भयंकर लेवल पे कैलकुलेशंस चल रही होती है, इंटरप्रेट कर रहे होते हैं, वो सारे डायरेक्शन में ऐसे छोड़ रहे हैं, साउंड छोड़ रहे हैं, अल्ट्रासाउंड। उन्होंने देखा एक चीज है जो ऐसे मूव करती जा रही है, अल्ट्रासाउंड से पूरी वो उसकी इमेजिनेशन क्रिएट कर लेते हैं कि भाई ये तो प्रे है, छोटा सा प्रे जो उड़ रहा है, और उसे जाके वो पकड़ लेते हैं, कैप्चर कर लेते हैं। So that is the way, ठीक है। तो बहुत बहुत भयंकर एडवांस लेवल पे टेक्नोलॉजी चल रही है बैट्स के अंदर, समझ रहे हो तुम? तो इस तरह से जो है यहाँ पर हो रहा है। सो दैट्स इट गाइस, एक थ्योरेटिकल लेक्चर जो है आज का था हमारा, इसकी यहाँ समाप्ति हुई। अब देखो यार नेक्स्ट लेक्चर में अब थ्योरेटिकल से हट के थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। व्हाट आई विल डू यार, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं, ये जो हमारा Telegram Channel है ना, T dot M E Let's Crack Olympiads, इसको जरूर फॉलो करना। मेरा जो NTSE का प्लान है, NTSE प्लान, वो मैं आप लोग के साथ यहां पर शेयर कर दूंगा, कंप्लीट प्लान शेयर कर दूंगा आज, ठीक है। जैसा कि तुम्हें मैंने बोला था स्टेट वाइज, स्टेट वाइज NTSE की वेबसाइट्स, ठीक है, मतलब स्टेट बोर्ड, कहने का मतलब है स्टेट बोर्ड की जो वेबसाइट है जहाँ NTSE का अपडेट आता है, मैं उसके ऊपर तुम्हें एक वीडियो बना के simple clear cut clarity provide कर दूँगा। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। सर यहाँ तो बताओ प्लान, अरे प्लान तो बता दिया ना बेटा, ये देख, ये देख, आती क्लास में बता दिया था, ये देखो, जो भी बच्चे NTSE का प्लान नहीं सुने थे ये लो उनके लिए दोबारा, ये रहा बच्चों प्लान। मैंने स्टार्ट करना है सेकंड अक्टूबर, सेकंड अक्टूबर को गांधी जयंती के उपलक्ष्य में, एंड 26 नवंबर को ये समाप्त हो जाएगा। रेगुलर क्लास होगी 7:45 पीएम से 9 पीएम, ठीक है, एक घंटा 15 मिनट की क्लास, 75 मिनट की क्लास। इसमें क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए जाएँगे, थ्योरी कंप्लीट थ्योरी पढ़ाई जाएगी, कंप्लीट थ्योरी भी पढ़ाई जाएगी आपको, एंड मैं आपको होमवर्क भी दिया करूँगा यहाँ पे। So this course will be purely dedicated to NTSE, ठीक है। मैंने नंबर ऑफ लेक्चर्स क्या प्लान किए हैं ये आपको यहाँ दिख रहा है, थोड़ी ही देर में आपको जो है चैनल पे वहाँ पर मिल जाएगा। सर बैट्स तो जीएचआरडी, ठीक है। सर हरियाणा में कैलकुलस कैसे आया था, लड्डू या भयंकर? भाई देख NTSE में तो लड्डू ही आता है, NTSE में भयंकर नहीं पूछते, बट कुछ कुछ अच्छे अच्छे सवाल पूछे थे। अगर तुम्हें याद हो तो मैंने क्वेश्चन पहले भी करवाया हुआ है, आंध्र प्रदेश का करवाया, बहुत बढ़िया सवाल है। उसमें ऐसे कहता है कि यार इतनी हाइट पे उसका इतना एक्सेलरेशन था कुछ, ठीक है, उस वक्त वेलोसिटी थी v, फिर वो हाइट इज इक्वल्स टू कुछ चला गया, उसका जो एक्सेलरेशन था वो नहीं पता, एंड यहाँ की वेलोसिटी दे दी थी, ऐसा कुछ था क्वेश्चन, याद है, जहाँ पर ऐसा फॉर्मूला बना था अपना, इक्वेशन ऑफ लाइन के बाद acceleration v dv by dx ऐसे लिख के किया था, याद हो? एपी का एक क्वेश्चन है, बहुत बार कराया मैंने, बहुत बार, तो यार एपी ने पूछ लिया था यार, ठीक है, एपी ने पूछ लिया था। सर 46 लेक्चर्स में पूरा 9th और 10th कंप्लीट हो जाएगा क्या? बेटा तेरे सामने प्लानिंग पड़ी है तो क्यों टेंशन ले रहा है लाइफ में? ये, ये प्लानिंग तेरे सामने पड़ी है, ये देख, ये रही प्लानिंग। और 46 थोड़ी भाई, 48 है। 5 लेक्चर इलेक्ट्रिसिटी, 5, 5 मैग्नेटिज्म, 7 ऑप्टिक्स, मोशन 4, सर्कुलर मोशन 2, 5 एनएलएम, 4 वर्क पावर एनर्जी, ग्रेविटेशन 5, फ्लूइड 4, साउंड 4, सोर्स ऑफ एनर्जी 2, मिसलेनियस 1, 48 लेक्चर्स। और देखो इन लेक्चर्स में जो अभी चल रहे हैं और उस लेक्चर में क्या डिफरेंस रहेगा, मैं थ्योरी जो तुम्हारे लिए स्लाइड्स पे लेके आता हूँ ये नहीं लाऊँगा, खुद से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखाऊँगा, खुद से सिर्फ वो वो पॉइंट्स ही लिखाऊँगा जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं तुम्हें पूरा डिटेल जो किताब में दे रखी होती है उस लेवल से बिल्कुल स्क्रैच से बेसिक से पढ़ाता हूँ, ठीक है। वहाँ भी बेसिक से पढ़ाऊँगा पर अपने हाथ से लिखूँगा, अपने हाथ से लिखूँगा तो अननेसेसरी चीजें नहीं लिखूँगा, स्ट्रिक्ट टू द पॉइंट जो है चीजें चला करेंगी, ठीक है। कुछ जो है पाँच छह पाँच छह सवाल प्रैक्टिस कराया करूँगा, होमवर्क भी दिया करूँगा। So that is the way we will move ahead. समझ में आई बच्चों बात, ठीक है।
सर वेक्टर्स नहीं हुआ क्या? अरे भैया NTSE में वेक्टर्स थोड़ी आता है यार, NTSE क्रैश कोर्स है भाई, ठीक है। अब तुम बोलो कि सर इसमें जो है रोटेशन भी पढ़ा दो, सीओएम भी पढ़ा दो, करना क्या चाहते हो? NTSE ना, तो NTSE स्पेसिफिक ही रखो। बच्चों एक चीज समझना, ये जब मोमेंट आ जाता है ना, जब हम किसी exam या किसी गोल से ओरिएंटेड होकर तैयारी कर रहे होते हैं, तो बी स्पेसिफिक टू दैट, इधर उधर मत भागो कि ये भी करा दो ये भी करा दो, वरना फिर अपने गोल से हम इधर उधर भाग जाएँगे ना, ठीक है। और बताओ सर, करियर लॉन्चर के पास सारे इसके क्वेश्चंस पेपर हैं 20-21 के, ठीक है, वेरी गुड यार। Sir how to prepare for IIT in class ninth. देख बेटा क्लास नाइन्थ में है ना, अगर तुझे आईआईटी की प्रिपेयर करनी है तो IOQJS जो exam है, ठीक है, इस साल ये नाम है, अगले साल से वापस NSEJS हो जाना चाहिए नाम, एंड दूसरा स्टेज INJS हो जाना चाहिए। ऐसे एग्जाम्स की तैयारी कर लो। क्लास टेंथ में हो तो NTSE की तैयारी कर लो, एंड इनके अंदर रैंक होल्डर्स बनने की कोशिश करो। रैंक होल्डर्स, अपने आप आपका जेई का प्रिपरेशन हो रहा है गाइस, अपने आप जेई के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, तो ये टेंशन लो ही मत तुम, अपने आप तुम्हारी प्रिपरेशन होती है। सर नोट्स से नहीं पढ़ाएँगे क्या? मैं खुद के नए नोट्स बनाऊँगा वहाँ पर, ओल्ड नोट्स से नहीं पढ़ाऊँगा, बिकॉज एक एक लाइन टू लाइन जाना मतलब 5 दिन में तो इलेक्ट्रिसिटी नहीं हो रहा, ठीक है। मुझ पे छोड़ दो, तुम इसकी चिंता मत करो, कहाँ से पढ़ाऊँगा कैसे पढ़ाऊँगा, कंप्लीट पढ़ाऊँगा, समझा के पढ़ाऊँगा, क्वेश्चंस कराऊँगा, होमवर्क दूँगा, बाकी सब तुम भूल जाओ, बाकी मेरी जिम्मेदारी है यार, मैं तुम्हें कराऊँगा। फिजिक्स तो झंडे गाड़ के आएँगे, ठीक है, गाड़ने ही पड़ेंगे भाई। सर अभी और कितने लेक्चर्स हैं साउंड के, ठीक है, साउंड के एटलीस्ट 5 लेक्चर्स और बाकी हैं, 4 से 5, बिकॉज द रीजन हम इक्वेशन ऑफ वेव भी पढ़ने वाले हैं, IJSO के लिए इंपॉर्टेंट है। इंटेंसिटी जो है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस दोनों पढ़ने वाले हैं, IJSO के लिए इंपॉर्टेंट है। दैट इज द रीजन अब जो है नाइन्थ के लेवल से हट के आगे की चीजें आने वाली है अब नेक्स्ट लेक्चर से। सर अब तो गाना गा दो एक, ठीक है बेटा समझ, गाना जो है ना कभी कभार होता है, ऐसे लेक्चर में रोज नहीं गा पाते ऐसे ना। एनएसईपी कब रिज्यूम करोगे गाइस? देख एनएसईपी तो जो है मैं बहुत सिंपल क्लियर कट बता देता हूँ। एनएसईपी आप मान के चलो नेक्स्ट ईयर जो है 18 जनवरी से पहले बहुत डिफिकल्ट है रिज्यूम होना, नहीं हो पाएगा यार। नेक्स्ट ईयर जो है जनवरी में, 20 जनवरी के बाद होगा, नहीं हो पाएगा। होमवर्क कहाँ से? होमवर्क जो है बहुत सारी बुक्स जो है, पियर्सन की किताब हो गई, ठीक है, और इसके अलावा जो है एस चांद किताब हो गई, ऐसी किताबों से जो है होमवर्क दिया करूँगा। उसके अलावा मेरा खुद का मटेरियल जो है उससे भी होमवर्क दूँगा तुम्हें, तो प्रोवाइड करूँगा यार, ठीक है। सर एको लेक्चर वो दोबारा फ्यूचर में बनाया जाएगा भाई, ठीक है। एनएसईपी प्रिपरेशन कब से शुरू करने वाले हो, ये लिख दिया भाई। एनएसईपी जो है 18 जनवरी, मतलब 20 जनवरी के आसपास मान लो 2021।
एनएसईपी की लेक्चर्स तभी रिज्यूम मेरी तरफ से हो पाएंगे, है ना यार। किरचॉफ्स लॉ NTSE में है क्या? हाँ, NTSE में बेसिक्स आ सकते हैं उसके, ठीक है। Thank you guys, thank you for joining this session, keep liking us, keep supporting us, ठीक है। तो तुम लोग जो है एक छोटी सी चीज करके इसको लाइक कर करके कर करके शेयर करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो, तो प्लीज लाइक करते रहना। And R A live referral code जो है ये परम सत्य है, इसका इस्तेमाल करके आप फाउंडेशन, NTSE, जेई, नीट किसी भी प्लेटफॉर्म का जो आप Subscription लेते हैं तो आपको 10% फ्री डिस्काउंट यहाँ पे मिलता है। So keep sharing, keep liking it and use R A live referral code for Unacademy Subscription, ठीक है। प्लस पे best teacher for NSEP, JEE platform पे बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर्स हैं। अब देखो इसका मतलब ये नहीं कि कोई दूसरा टीचर खराब है, मुझे कुछ टीचर्स के नाम पता है, मैं बता देता हूँ। अ, अमित सर है, अमित गुप्ता सर न्यूक्लियस, अमन भैया है, अमन धतरवाल, नमो कौल सर है, ठीक है, और भी बहुत सारे सर है, पंकज सर है, ठीक है, बहुत सारे टीचर्स हैं। आप जाके देखो और खुद से सेलेक्ट करो। देखो मैं फिर वही बता रहा हूं, टीचर कोई भी ऐसा नहीं होता है कि यार यही अब बेस्ट हो गया दूसरा टीचर नहीं, हर टीचर अच्छा है यार, ठीक है। जहां तुम्हारी ट्यूनिंग बैठ रही है वो तुम लोग के लिए बेस्ट हो जाता है। Thank you guys, bye bye. वापस मिलते हैं सवा बारह बजे NTSE stage 1 sources of energy class लेके। Bye bye guys, tata bye.